A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library science से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट, ये जो आज का हमारा जो लेक्चर है इसमें हम ये एक वैकेंसी निकली हुई है यहाँ पे All Indian Institute of Medical Science Patna से, और यहाँ पे किस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली हुई है वो सारी बातें यहाँ पे करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो यहाँ पे देखिए, डेपुटेशन बेसिस पे है। Application applicants are invited in prescribe pro forma for eligible officers of central state government U T autonomous bodies, या किसी भी मतलब फील्ड से हैं तो उन सबको अलाउ है यहाँ पे फिल करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए, सबसे यहाँ पे group A and B post के लिए है जो कि डेपुटेशन बेसिस पे है। तो यहाँ पे नेम ऑफ the post है, पे मैट्रिक्स स्केल है, क्वालिफिकेशन है एंड नंबर ऑफ पोस्ट है। तो जो Library के लिए है वो हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि कौन कौन से जो पोस्ट है वो Library के लिए है, क्या उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगी और कौन कौन से स्टूडेंट उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे है सबसे पहला Chief Librarian. जो Chief Librarian है इसमें पे स्केल थर्टीन से मिलेगा और यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो एक है। अब इसके अंदर कौन कौन से अप्लाई कर सकते हैं ऑफिसर, जो central government, state government and U T हो गया, यूनिवर्सिटीज़ हो गया, स्टेचरी कोई भी बॉडीज़ हो गया, उसके अंदर जो मतलब जो भी ऑफिसर्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, जिनको यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे at least five to eight year का एक्सपीरियंस होना चाहिए। साथ में यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा गया है जिसमें at least a second second class master degree यहाँ पे मांगा गया है Library science में, और डिग्री और diploma in library science of a recognise institute और और यूनिवर्सिटी। साथ में यहाँ पे सेवन ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है supervisory capacity in library standing committee में। डिज़ायरेबल की बात करें तो मास्टर डिग्री मांगा गया है Library science में, training in medical librarianship, experience of documentation work in responsible capacity, knowledge आपको संस यहाँ पे Sanskrit and any modern European language other than English, उसका भी आपको होना चाहिए। तो ये काफ़ी यहाँ पे क्वालिफिकेशन है। तो डेफिनेटली अगर जो इसके लिए एलिजिबल है वो अप्लाई करे। इतने सारे क्वालिफिकेशन तो हर कोई मीट नहीं करता, बट अगर आप मतलब हाफ या हाफ से ज़्यादा भी मीट करते हैं तभी आप ज़रूर फिल करें, क्योंकि अगर उस लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन के नहीं मिलते हैं तो डेफिनेटली आपको सेलेक्ट वहाँ पे किया जाएगा।
फिर उसके बाद यहाँ पे जो है Librarian की वैकेंसी वो है यहाँ पे दो और निकली हुई है, मतलब दो पोस्ट के लिए, जिसमें Librarian grade first Documentalist के यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। लेवल सेवन के अकॉर्डिंग आपको पे ग्रेड मिलेगा और नंबर ऑफ वैकेंसी दो है इसमें। यहाँ पे भी वही ऑफिसर्स या कोई भी मतलब फिल कर सकता है जो भी यहाँ पे officers of central government, state government या यूटी गवर्नमेंट और any officers of the central autonomous statutory bodies और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। इसमें यहाँ पे एनालॉगिंग पोस्ट अगर आपने रेगुलर बेसिस पे किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। फिर आपको उसके साथ में आपको पे स्केल सिक्स के अकॉर्डिंग मिला हुआ होना चाहिए और आपने सात तीन साल का यहाँ पे रेगुलर सर्विस किया हो उसमें, तब आप इसके लिए क्वालिफ मतलब क्वालिफाई हैं। बी ऑप्शन में यहाँ पे मांगा गया है प्रोसेसिंग the following qualification, जिसमें यहाँ पे आपको M S C, M M A या फिर एम कॉम डिग्री आपने मतलब ले रखा हो, बैचलर डिग्री आपने Library science में ले रखा हो और आपको एक्सपीरियंस हो acquisition of books, periodicals and document का, इसमें मेडिकल और अदर Library ऑफ स्टैंडिंग, इसके अंदर आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थी। जो तीसरी यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है ये है Librarian selection Grade का, जिसमें लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग आपको पे ग्रेड मिलेगा। इसमें भी नंबर ऑफ वैकेंसी एक है। यहाँ पे भी वही जो स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या यूटी गवर्नमेंट या यूनिवर्सिटी हो गया या किसी भी स्टेटरी ऑटोनॉमस बॉडीज़ के जो research and development organisation holding के अंदर जो वर्क करते हैं, जो कि यहाँ पे पोस्ट में रेगुलर वर्क किया हो पाँच या आठ साल का, तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पे आपको at least a second class master degree मांगा गया है। उसके साथ यहाँ पे preferably in biological science, biological science में अगर आपने ले रखा है तो ज़्यादा यहाँ पे सही रहेगा। uh, फिर उसके साथ में डिग्री और डिप्लोमा इन Library science आपने किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से कर रखा हो। साथ में यहाँ पे सेवन ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है Library में। उसके अलावा यहाँ पे डिज़ायरेबल में देखें तो यहाँ पे मास्टर डिग्री मांगा गया है Library science में, training in medical librarianship, experience of documentation work in a responsible capacity, फिर knowledge of Sanskrit and any modern European language other than English. English के अलावा और भी किसी मतलब जो यहाँ पे मॉडर्न लैंग्वेज है उसको आपको आना चाहिए। तो ये पूरा यहाँ पे जो वैकेंसीज थी उसका पूरा मैंने यहाँ पे डिटेल में आपको समझा दिया।
उसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको मतलब पता होने चाहिए, जैसे the officers who fulfil the above qualification, ये फिफ्थ पॉइंट है, eligibility criteria may submit their application in the prescribe proforma of annexure one को पूरा आपको देखना है और फिल करके आपको उसी परफॉर्मा के अकॉर्डिंग यहाँ पे सबमिट करना है। Through paper channel to the recruitment cell All India Institute of Medical Science, यहाँ पे भेज देना है आपको, स्पीड पोस्ट से भेज सकते हैं किसी भी तरीके से। फिर उसके अलावा यहाँ पे डेट की बात करें तो यहाँ पे date of interview personal talk जो होगा वो twenty January two thousand twenty two को होगा, वहीं पे एम्स में ही। और लास्ट डेट की बात करें यहाँ पे यहाँ पे फिल करने का, the list of candidates who are found eligible for sealing for interview will be publish on the website of AIIMS Patna thirty December two thousand twenty one को यहाँ पे ये पब्लिश कर दिया जाएगा। और यहाँ पे जो लास्ट डेट है फिल करने का वो twenty December two thousand twenty one है। तो ये पूरा यहाँ पे डिटेल था। I hope आप लोगों को जितनी भी इंफॉर्मेशन दिया है वो सारा आपको समझ में आ गया होगा। और एक इंफॉर्मेशन, क्योंकि काफ़ी दिनों से वीडियो हम नहीं शूट कर पा रहे थे ड्यू टू मेनी रीज़न, तो जो आपका एम ए का क्लास है वो वो जल्द ही आप लोगों के स्टार्ट होने वाले हैं एम ए और जो that is M L I S के और बी एल I S के भी अगर आप मतलब कमेंट करते हैं तो उसके भी हो जाएंगे। बाकी एम एल I S के जो क्लासेस हैं वो पहले की तरह रेगुलर आपके हो जाएंगे, तो उसके लिए टेंशन ना लें आप लोग। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।